Ta-da ta-da ta-da! Hello lovely kids, welcome to Sonalika e-Gurukul, जहां आप सीखते हैं कुछ नया, कुछ खास, हर बार मजेदार। अच्छा बच्चों, हम सभी को बाहर की चीजें और बाहर का खाना कितना पसंद है ना? लेकिन कितना मजा आता है जब बाहर के खाने का स्वाद घर पर ही मिल जाए तो। यानी जब बाहर यानी मार्केट से मिलने वाली चीज को हम घर पर ही तैयार कर लें तो कितना मजा आता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब भी आपका मन हो आप उस चीज को रेडी कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, सोनालिका ई-गुरुकुल में आज हम आपको मार्केट से मिलने वाली एक खेलने की चीज अपने घर पर ही बनाना सिखाने वाले हैं। जी हाँ बच्चों, आज हम सीखेंगे how to make clay at home with things easily available at your home. तो बच्चों, इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले एक खाली bowl, number two, two cups of flour यानी आटा, number three, one cup warm water यानी गर्म पानी, number four, half cup salt यानी नमक, number five, two tablespoons of oil यानी कोई भी वेजिटेबल या कोई भी रिफाइंड ऑयल, नंबर सिक्स, पिंच यानी चुटकी भर आपका फेवरेट फूड कलर, और इसके बाद सबसे जरूरी दो औजार, number one, one big spoon for mixing and number two, आपके दोनों डिशम डिशम करने वाले बॉक्सिंग वाले दो हाथ। बॉक्सिंग क्यों? चलिए आगे बताता हूं। और बच्चों, ये सारी चीजें आपके घर पर बिल्कुल इजीली अवेलेबल हैं। हाँ, डिशम डिशम वाले हाथ भी। तो बच्चों, clay बनाने के लिए सबसे पहले इस खाली बोल में टू कप आटा डाल लें। फिर इसमें हाफ कप नमक ऐड कर दें और स्पून से अच्छे से मिक्स कर दें। अब इसमें ऐड कीजिए टू टेबलस्पून्स ऑफ ऑयल और इसे भी अपने स्पून वाले औजार की मदद से अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें मिलाइए थोड़ा गर्म पानी, यानी पानी गरम गरम पानी गरम गरम पानी गरम गरम पानी गरम, और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप चाहें तो आप इसी स्टेज पर कलर भी ऐड कर सकते हैं। अच्छा, कलर ऐड करने का ना एक और बहुत बढ़िया तरीका है। आप पहले से ही गर्म पानी में कलर ऐड करके मिक्स कर दें और उसी कलर्ड मिक्स पानी को इस बोल और फ्लावर के मिक्सचर में ऐड कर दें।
और फिर कलर ऐड करने के बाद दोबारा इसे स्पून की मदद से अच्छे से दबा दबा कर मिक्स कीजिए। और एक बार स्पून से अच्छे से मिक्स करने के बाद अब बारी आती है आपकी डिशम डिशम बॉक्सिंग करने की। अरे नहीं नहीं, मैं मजाक कर रहा था। आप clay को बोल से बाहर निकालकर चाहे तो इसे बॉक्सिंग या फिर प्यार से इसे रोटी के आटे की तरह गूंध दीजिए। थोड़ा गोल, थोड़ा प्लेन, थोड़ा घुमाओ घुमाओ, थोड़ा बॉल जैसा बनाकर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब गूंथने के बाद आपको भी लगे कि कलर थोड़ा कम आ रहा है तो आप पानी में मिक्स कलर को थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं और ऐड करने के बाद इसे सॉफ्ट सॉफ्ट गूंध दीजिए। और अच्छे से मिक्स करने के बाद तैयार है आपकी clay. अच्छा बच्चों, क्या आप जानते हो कि clay art दुनिया का सबसे पुराना आर्ट है? क्योंकि clay की मदद से ही आज से ट्वेंटी थर्टी थाउजेंड ईयर्स पहले बर्तन, वेसल्स, पॉट, बहुत सारी चीजें बनाई जाती थी और इस आर्ट को पॉटरी भी कहते हैं। और इन सब चीजों के निशान दुनिया की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन हड़प्पा संस्कृति में भी मिलते हैं। तो बच्चों, इस clay स्माइली की तरह स्माइल करते हुए घर पर ही clay बनाएं और उस clay से अनोखे अनोखे डिजाइन्स, अनोखी अनोखी आर्ट बनाइए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए आर्ट के साथ अगली बार। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए सोनालिका ई-गुरुकुल।